जहां संसदिय कारे मंत्री कवरपाल गुर्जर का बयान सामने आया है मौनसून सत्र को लेकर सरकार की तयारी पूरी है कवरपाल गुर्जर ने कहा विपक्ष के सभी सवालों का सरकार जवाब देगी उन्होंने कहा मौनसून सत्र की अब्धी पर फैसला बीएसी में होगा भुपेंद्र हुडा पर संसद्य कारेमंत्री कवरपाल गुर्जर का पलटवार भुपेंद्र हुडा सत्ता में आने के लिए लोगों से मरसी अपील कर रही है प्रदेश में फिर जनता बीज़पी के साथ आएगी किसानों के प्रदर्शन पर धी कवरपाल गुर्जर ने बयान दिया उन्होंने कहा हर्याना में किसानों को प्रदर्शन की जरूरत नहीं है और क्या कुछ कहा है उन्होंने आपको सुनाते हैं सब्सक्राइब लेकिन मैं समयता हूँ के साथ वर्तमान सरकार काम कर रही है और चाहे रोजगार देने की बात है चाहे ड्वेलमेंट की तो निश्चित तोर से जनता का सीरवाद बारतिनता पर्टियों मिलेगा उसकी कोई जुरूरत थी जिस प्रकार से सरकार ने हर्याना सरकार ने तो पहले यह मोजे का कुछ भी पैसा है जो भी है जितना भी है तो जल्दी सरकार उनके अकाउंट में डाल देगी तो मैं विश्वास दलता हूँ मैं नहीं समयता कि इसके लिए को जूरूरत है आज तक हमने कभी भी किसान को इस प्रकार से मोगई नहीं दिया उसको के वह आये और अपनी बात को इसके करें हम पहले से उसकी चिंता करते हैं और पिछली सरकारों को मकाबले में हमने आठ गुणा से भी ज्यादा मोजा किसान को दिया तो देखे हर्याना में किसानों को प्रदर्शन की जरूरत नहीं है ये मुख्यबाद जो है मंत्री कवरपाल गुर्जर ने कही है और मानसून सत्र को लेकर सरकार की पूरी तयारी है इस बात की भी उन्होंने जानकारी दिए उन्होंने कहा कि विपक्ष के सभी सवालों का जवाब देने के लिए हम पूरी तरह से तयार हैं